कि अब अब आपको बता दो कि मैं किसी कारण वस्ते लेट हो गया था काफी दिनों से में वीडियो नहीं दे रहा था आप कि लिए कि अब से आपकी एक्जाम मंत्रा सिरी यो है दोस्तों वाश शुरू ही है छिकर न इक्जाम के लिए बहुत बहुत जरूरी होगी ठीक है दोस्तों चले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखते हैं आज की सेशन कितने अच्छे और आपके लिए बेहतर होगा और दोस्तों इस बार आपकी एक्जाम में तो इस वीडियो को जरूर अंतक जरूर देखें यह बहुत ही बेनिफीसियल वीडियो होगी आ इन्हीं कहने का मतलव है कि गांधी जी की मिर्टु जो हो जाती है किसके के धुवारा हो जाती है और कभ हो जाती है झादम बताना चाहूं जब ही ओन्हें का प्रियोग आएगा जो आप ऌन देख रहा हो ना तो यह किसके low tip जाए देट देट और यह बेह लेता है दोनों य इनका प्रियोग येर के लिए होता है इस बात को आप याद कीए ढख लिए आपको दिखाना होग समान लिजी आपको 149-205 काने और इनका क्रयोग केसे था नहां डिर दिखाना हो दोनों दो समय मिजिए है कि दोनों की दोनों पुश्च रहा डिप और यह पूछ रहा है ठीक ना डेट यह में क्या है फ्रसा देखते हैं दोस्तों ठीक ना अब आपका option flash हो रहा है आप गेस किजिए कि इसका right answer क्या होना हुआ है मेरे प्रवंदो गेस करने के प्लैस किजिए चार option आपके स्क्राइब फ्लेस हो रहा है ठीक ना जल से जल कॉमेंट कीजिए बगता ये इसके ऑप्षन क्या होगा गांधी जी की मीर्तु जो कब हो जाती है ठीक ना कि चलिए कि आपका समय सी में समाथ होता है इसका राइट अंसर दोस्तों हो जाएगा वह आपका आप संसी क्या हुजए कि हो जाएगा अप सुंसी ठीक है से इसके अफ जांक ना बढ़ें गेहां जा चलिए नेक्ष्ट कॉर्सन आपकता है आप देख पा रहे हैं कर दोब और इंडिया हाज इनबॉल्ब्ट इस नट टू बीट इन दो वोल्ड फॉम डैस यानि को रहा है कि जो हम मुझे विश्वासि के जो भारतिय सब्यता है वह देश में किसी भी कहीं भी प्रास्थ नहीं हुई एठीक ना इन किसका कैथन है यह हमारे गांधी जी के कैथन है और मैं मैं बता दू कि हम लेक चाप्टर जो पर रहे हैं दोस्तो वह है भारतिय सब्यता और संस्कृति क्या हम लोग पर रहे जाए भारतिय सब्यता और संस्कृति इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर जिसके राइटर कोई और नही दोस्तों याद रखिएगा और मैं बता दूँ कि यह एक एसे हैं एक्जाम में कई बार यह बात पुछा गया है तो यह क्या है एक एसे हैं ठीक ना इतनी बाते कंप्लीट हुई वीडियो दोस्तों लाइक लगे तो जरूर लाइक करें शेर करें और अपने दोस्तों के पास भी भेज़े ताकि वह भी सीख पाएं अच्छी से मैं ग्रांटी के सांथ कर रहा हूं कि आप इस सेशन से जूड़ जाते हो मंत्रा सेशन से जूड़ते हो तो इंग्लिस में 90 प् प्यारे बंधू ओं कहां से लिए इंडियन सिवलाइजेशन कल्चर से लिए जिसके राइटर हमारे महातमागादी है चले इसमें ऑप्सन क्या है थोरा हम गौर करते हैं ऑप्सन यह आपका फ्लेश हो रहा है यह पूछा गया है कि यह लाइन कहां से लिए ठीक है न तो यह यह कहां से लिए दोस्तों भारतिय शब्यता और संस्कृति से ले गई है इसके राइटर कौन है जी महातमा गाधी है एम गाधी भी हम लो कह सकते हैं ठीक ना दूसरी बात कि यह दोस्तों क्या है जी यह से कर्थात होता है निवन्द है ठीक ना आपको हैसी सको भी याद नहीं दोस्तों निबंद है याद रहेगा न इक्जाम में इसको कही बार पूछ दिया गया है तो गाधी जी का ऐसा मानना है कि हमारी भारत्य शभ्यता जो है वह कहीं भी वह प्रास्त नहीं हुई है दोस्तों यहाँ पे बात याद रखिए का यह जो आपका इन दिखर है इं इंग्लीज में आपको मैं बहुत को सिखाऊंगा बहुत चीज सिखाऊंगा आप जानते हो कि इंडिया जो है एक प्रॉपर नावने कैसा नावने प्रॉपर नावने और कभी भी इसको स्मॉल लेटर से लिखना यह गलत होगा ठीक ना यह मिस्टाइब अमिस ठेक नेक्स्ट पोशन आप देख पा रहे हैं मेरे प्यारे दोस्त ध्यान दिजिएगा गौर फरमाईएगा इंडियन सोरी सिविलिजेशन पॉइंट्स आउट टू मैंडेस इजो सभ्यता है किस चीज़ को दर साता है क्या चीज़ को बाहर लाता है वो भी किस के लिए कुछ County वह मनृष्य के लिए मनूष्य में विकास करती है किसको विकास करती है मनृष्य कि और सभ्यत्ता चाप्टर का रैटर को माहत्मगादी और यह चाप्टर क्या जी तो एसे बात को बिल्कुल भूलना नहीं चलिए इसको option में देख लेता है इसके option में क्या है ठेक तो देखिए option D है option C आया और option D भी आया तो आप मुझे guess करके बताओ प्यारे बंधू कि इसमें से कौन सा option राइट होगा चलिए फटाफट इस सेशन को अगर सेशन आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजे फटाफट और शेयर भी किजे ताकि आप तो सीखोगे ना और अपने दोस्तों के भी सीखाओगे ठेके ना मुझे बिल्कुल उमीद है कि आपको वीडियो अच्छी लग रही हो और बहुत तिछी लगे तो सेर करना तो बनता है यारो बता दो इसका राइट ऑप्शन क्या होगी सेशन का जो अगले questions है इसका राइट ऑप्शन गेस किजिए फटाफ़र comment box में आप बता सकते है comment box में क्या होना चाहिए क्योंकि आप अब exam की त्यारी के लिए ready हो चुके हो एक प्रैक्टिस सेट चल रहा है मंत्रा सेट चल रहा है और इसमें आप लोगों बहुत चीज़ें सिखाई जाएगी जो हर हल में exam में question arise किया गया है और करता भी है तो मैं बता दूँ चली आपन लिए सप्शन होगा सी होगा यानि path of duty जो है वो क्या दिखाता है जी इनी the path of duty यानि करतव की mark को मार्ग को दिखाता है रस्ते को दिखाता है ठीकिना जैसे कि आप एक विद्यार्थी हो आपका भी करतब्य है आपका क्या कर्तब्य है कि अच्छी तरह परना, यानि आगे मैं बढ़ता हूं चली देखते हैं अगले कोस्टन में आपको क्या हो रहा है देखिए बहुत अच्छी क्या हो रहा है देखिए बहुत अच्छी के लिए बहुत इंपोर्टेंट यानी multiplicity of wants यानी अंगीनत चाहत अंगीनत चाहत समझते हो ना कई गुने में चाहत आपको मैं बता दूँ गांधी जी ने इस chapter में बताया है कि जो man होता है और उसकी जो mind होती है धिमाग जो होता है वह एक बैचैन बैचैन का मतलब restless कैसा जी restless बढ़ होता है उसको जितना मिलता है दोस्त उतना ही उसको पाने की एक्षा होती है वही बात है जो मुल्टिपल स्वांट्स मिलेंगे च्वाइस मिलेगी यह चाप्टर किसे समंदित है यह लाइन कहां से लिया गया है दोस्तों यह लाइन आप अच्छी तरह समझ गये हो गांधी जी के मैंने चर्चा कर दिया तो गांधी से स्वांटर कौन समंदित है इंडियन सिवलाइजेशन एंड कल्चर भारतिय शब्यता और संस्कृति अब हम देखते हैं कि इसमें आखिकर ऑप्शन क्या है पूछ रहा कि लाइन लिया कहां से गया है तो मेरे प्यारे बंधु आप असपस्ट बता सकते हो इस इसका राइट ऑप्शन जागा भारतिय शब्यता और संस्कृति यानि ऑप्शन एज राइट होगा याद हमें रखना होगा इस इसको यह राइट होगा ओके ना चलिए मैं बता दूए एक लाइन जोने कई बर कोर्शन पुछा गया है इस वीडियो सो त्यारी आप लोग किसी भी फेकल्टी का कर सकते हो वह साइन्स ओ आर्ट सो या कमर्स ओ यह तीनों के लिए वीडियो बहुत यूजफूल है आगे बढ़ते हैं अगले कोर्शन के तर होंगा मैं तो आपके लिए बहुत कुछ करूंगा आपके विजाम के लिए तो चार्चान लाओंगा बस आपको मेहनत करना होगा ठीक ना मेहनत करने के लिए जनून भी लाना होगा क्वेस्टन पड़ो यार क्या कर रहे हो तो वह सर की बातों में को सनुफोकस किया जाए चलिए कोस्टन क्या है कि कह रहा है कि इंडियन तो लिखाने आप बोल सकते हो इंडियन सीवलेजरेस्ट इस अधर डेवलोप्मेंट अव्टैस इस जो है दोस्त ओंसे सब्याता भारतिया सब अब पर रहें जो सब्याता है वह किसको डेवलोप्मेंट की बात करें किसकी व गिसेगन कीन होगी है लेकिन हम पात कर रहे हैं मनोष्यों की विक्तास की बारे में कर रहे हैं किसके वारे में कर रहे हैं मनुस्यों की यानि development किसमें होगी जी यह सभ्यता जो है हमारी किसको डेवलेप करेगी यानि मनुष्य की अंदर करेगी human की अंदर करेगी आपकी एक्जाम में दोनों option में से कोई एक दिख जाएगा या तो human लिखा होगा या man लिखा होगा ठीक है आप जाहां ये दोनों में दिखें कि development की बात आ रही है तो इस chapter से समंधि या human या man होगा चले देखते हैं option इसका क्या दिया है और आप सही option टिक लगाने की प्रयास किजिएगा ठीक ना बाते हमारी आपको शमाज में आ चुकी है चले देखिए option लो भाई option तो आपके सामने आ गया गिस करो क्या होगा मेरे प्यारी विद्यर्थियों गेस तो कर लो यार कम से कम इतना तो कर सकते हो चलो मुझे लग रहा है का अपने गेस कर दिया चलिए एनिमल तो हो नहीं सकता है पता है आप लोगो और यह नहीं होगा यह नहीं होगा तो रह गया कौन option A होगा ओके ना बात तो किलियर हो गई क्या चीज चलिए आगे हम बढ़ते हैं इसमें क्या क्या और बाते हैं और इस सेशन में कौन कौन सी questions और हैं इस चीज को हम लोग देखेंगे ठीक ना दोस्तों चलिए देखते हैं नेक्स्ट कोशन अदर बढ़ते हैं बहुत ही अच्छा question है focus किजिए focus किजिए दोस्तों कह रहे है और फूर फादर पहले समझ लेते हैं question को कि उसके वड़ा option तो आप खुदी बताओगे सर को बतानी की जुरू तो पड़ेगी नहीं चलिए ध्यान देते हैं question number six and question को रहा है और फूर फादर जो हमारे दादा पर दादा थे यह पुर्वजो की बारें बात कर रहे हमारे जो फूर फादर थे यह पर दादा जो थे डिड़ नोट इवेंट मसीन वह मसीन का विश्कार नहीं किये बात तो सही है कि नहीं किये only but because to keep नहीं किये ऐस तो बात होगी जी बात होगी एक्षुली बात यह है कि हमारे पूरुवज इसलिंन नीरबान किये क्यों जानते थे ज़िए श्भान मसीन का निर्मान करते हैं विसकार करते हैं तो वी आर लेजी कर सकते हैं हम लो हो जाएंगे आलची हो जाएंगे और हम SLABS हो जाएंगे सलेपस का मतलब होता है ना गुलाम हो ज्शाएंगां Mediatges चीज़ के लिए बाइक है कार है फोन है यह सा मसीन से दोस्त आज वास्तों में हम लोग गुलाम है मसीन का आप बले इस बात के लिए आपको दुख लगे लेकिन हम लोग धेहान दीजी कोशन के नुशार हमारे पुरुवत जो थे मसीन का निमान इसलिए नहीं करते थे क्यों कि अब देखते हैं कि हमारे ओफशन क्या दिया है ठीक नहीं आप घेस करते में बहुत क्यों कि minder अध्म देखते हैं कि वृट आंध्य्म आूजह का लोगा कि जिलियस की बात तो करें हम लोग किये नहीं है डे डिड नॉट लाइक टुसी असा कॉंप पॉप आइसी बात नहीं कि वह लो अरामदाइक जीवन को मतलब यह करते थे ठीक ना दे नो उड़ भी हैपी क्या वो जानते थे के मसीन कर देंगे तो हम बहुत खुश रहेंगे नहीं वह यह बात जानते थे दोस्तो जब यह तीन गलत है तो चौथा सही होगा आप मैंने बोला था स्लेप्स की बात किया था तो आप यहां से भी याद रखेगा स्लेप्स की बात मैंने किया था और बोल रहा है कि दे नियू वह जानते थे कि वी उड़ भी स्लेप्स वह गुलाम हो जाएंगे किस की गुलाम हो जाएंगे तो मस्जिन्स की गुलाम हो जाएंगे दोस्तों इस बात की हुआ जनकारी अच्छी खासी तरस जानते थे बात तो किलर हो गई नेक्स्ट कोशन दो बढ़ता हैं समझ में आ गया होगा ठेकिना दोस्तों इस सारे के सारे एक्जाम में क्वेशन से राइज किये गये हैं कई बार एक बार नहीं लगतार पुछे गये हैं और आपकी 2021 किसकी एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टन दोस्तों वीडियो का अंतक जरूर देखें अगर एक्जाम से रिजन लेना है तो ठीक ना इस सीरीज लगतार चलती रहेगी चाप्टर वाइस चाप्टर ठीक न दोस्तों नेक्ट कोशन देखिए बहुत अच्छी क्वेस्टन है पहले क्वेस्टन को समझते हैं क्या कर रहा है ठीक ना इस क्वेस्टन और अफ टील और इस टेकन फॉम एक कोरा हिसवाक्य में कुछ ऐसा तोछीज में है जो अभी भी जिन्दा रखा है कुछ ऐसी बाते हैं उस ऐसी चीज है जो हमारे भारत में ही नहीं कई जगह ध्यक्तित का सर्भाईव किया उसको जीवित रखा हैं काहरा इस टेकन फोर्म किस चैप्टर से ली गई है तो आप तो समझ गए होंगे ठीके ना किस चैप्टर से ली गई है तो हम लोग बात किस चैप्टर कर रहे हैं गांधी जी किस चैप्टर के बारे बात कर रहे हैं तो गांधी जी कौन से चैप्टर लिखेते हैं आप अच्छी तरह जानते हो जो ए बच गया जी, option C is right हो जाएगा, किलियर होई बात है, ठीक, चलिए, आगे हमें बढ़ता हूँ, इसमें कुछ और बाते देख रहा हूँ, next question के तरफ, चलिए question को समझ लिया जाए, बहुत अच्छी question है, महातुमा गाधी, has been written, या बीन का भी प्रियोकर सकते हैं, इसे भी लि आई रहा हूँ, आओ ले सले तुम्हें, तारो के सर में नहीं दोस्त, परिक्षा के सहर में, क्या जी, चलिए, फिर से question को देखते हैं, कि आपको पता है, कि गांधी जी ने कौन से chapter लिखा था, वह आप अच्छी तरह जानते हो, option फ्लेस वो रहा है, बताने का प्रियास कर होने आगया, पहली बात तो इसमें तो यह तो है थे नहीं, यह लिखे नहीं है, यह भी लिखे नहीं, जो बच गया option C, जो है, राइट होगा, जो हमारे गांधी जी नहीं लिखा था, चलिए हम आपके बढ़ता है, next question क्या है, बहुत अच्छे से हम लोग करेंगे, इसको आपको याद रखना है, चलिए देखते हैं कि वह कहां के थे, option flash हो रहा है, बताने का प्रयास कीजिएगा, ठेक, चलिए देखते हैं कि आप लोग कितना अच्छा गेस करते हैं, exam की त्यारित आप लोग अक्ष्य से किया होंगे, पहली बात तो रसिया का थे नहीं, इंडिया का थे नहीं, ग्रेस का थे नहीं, इजिप्ट का अर्थ का होता है दोस्त तो मिस्तर के नाम सुने होंगे लो, ठेक ना, मिस्तर के नाम सुने होंगे लो, मिस्तर ऐसे लिखा जाता है, ठेक ना, सुध हिंदी में इसका फोकस किया जाएं, तो मिस्तर हम लोग कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, ठेक ना, तो इजिप्ट जो था, याद रखिए का एक्जाम में लाइन कई बार पूछा गया है फिर होप्स जो था वह मिस्ट के क्या था जो रूलर था शासक था ठीक ना याद रखने वाली बात है ठीक सब्सक्राइब करने से याद हो जाती है आप शुद बता होगे ठीक ना चलो देखते हैं कि आप कितना सही करते हो कॉमेंट में करना भूले नहीं करने से जानते हो चीज हमेशा याद हो जाती है आप लोग कभी बहुत बड़ी गलती करते हो कॉमेंट नहीं करते हो कॉमेंट का अर्थी हुआ इसका राइट इंसर कॉमेंट करना होगा यह आपकी लिए दोस्त मेरे लिए आपकी लिए चलिए मैं छोड़ देता हूँ नेक्स्ट कोशन दो बढ़ेंगे नेक्स्ट कोशन कहता क्या है थोड़ा देखिए अगर्ट कोशन ने कुस्ट आज आज मुझ खास करेंगे एक्जाम के लिए बहुत है कोसं देखिए यह भी कोशन आप अच्छी तरह जानते हो किसकी डेवलोप्मेंट की बारें बात करती है तो आप अच्छी तरह जानते हों कोशन रिपीटेड है आप देख लिए इसका राइट एंसर क्या होगा मैं तो बताने वाला हूं नहीं हूं ठीक ना नेक्स्ट कोशन बढ़ते हैं कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करें बताएं कि 12 क्या उप्सन क्या होगा ओखे दोस्तों ए सबहता वात है किसे जुड़ा हुआ धैं किहां ठीक ना जो किससे जुड़ा हुआ है इस जुड़ा हुआ इस सीज किस से जुड़ा हुआ किस से एसोसियेट है तोवा एसोसियेट है किस से जी थे तबाद को भूलना नहीं he कोई बात नहीं क्वेस्टन है फिर मैं कुर्ट्ट्स आपको बता दिया है तो इंट वा झूड़ाने भीडर हो गए यार मजा के वेखद होती है चलिये देखिए चलिये आ गया कोशन कोई बात नहीं है तो क्वेशन से ही था कि गीवन जो था वह किस से ऐसोसियेट था एसोसियेट था इस चीज़ को आप याद रखिएगा तो वह इटली से था ठीक ना इसकी जुड़ाओ जो थे वह किसस चलिए प्यारा सा कोशन बढ़ते हैं जो एक्जाम में चार चांद लगाने वाला अब कि ठीक ना एक भी कोशनस नहीं छुटेगा अब देखे यार मजाग के तो हद हो रही मानना पड़े गया पहले ओप्षन कैसे आ गया गजब यह हमारे भाई सब्पीट जो पीटी बनाए ना उनकी देन है ठीक ना फिर भी चलिए कोई बात नहीं हमने हम लोग करेंगे यह हमारे टाइप राइटर की कमी है फिर भी चलिए उनका भी मजाग हम लोग मजाग में ही लेंगे चलिए पहले ऑप्षन ही मिल गया अब क्या बात है यार गजब मानना पड़ेगा चलिए अब आ रहा है क्वेस्टन क्या बात है यार क्वेस्टन तो बहुत अच्छी है क्वेस्टन को पहले समझ लेते हैं को रहा है प्लेन साइमिन सीम्पल लिविंग एंड हाई थींग शदा जीमन उच्छे विचार इस बेस अब डैस यह किसका बेस है यार बेबी को बेस बेबी के पास और यहां पर चलते हैं सोना मोना भूल जाइए खोशन के एक्जाम की तैरी किजिए नहीं तो आपके गार्जियन आपको सोना मोना के पास जल्दी फिज देंगे ठीके ना और मेरे मेरे प्यारे दोस्तों पहली बात तो हम अमेरिकन सब्यता के बारें बात न है वह हमारे पुरवज रहते हैं और रहते थे ओखे आगे में बढ़ता हूं मुझे लगतो रहा है आपको सेटन बहुत पसंदा रहा है दोस्तों अगर जाधा ही पसंदा रहा है ना कि खुशियों के मेरे संद बयान करें और इसको जरूर अधिक सदिक सेयर करें चलिए दे हो यार कितने अच्छी क्वेशन बता रहे हैं भारत की गरिमा इस डैट इस ओ है कहा है कैसी है भारत की शभ्यता जो है उसकी गरिमा जो है कैसी है इस इसको हम ध्यान देते हैं तो आप जान लिजिए एक बार हमारे देश में बहुत लोग आए बहुत सरी बदला हुई लेकिन हमारी सभ्यता संसकार संस्कृति में कोई सी बदला नहीं हुई हमारी सभ्यता देखिए मुभमन होता है बदलना हिलना हटना लेकिन हमारी सभ्यता और जो है हमारे संसकार है वह कभी बदला नहीं और हमारे भ भेपाय देखने को मिलती है यह कभी बदली नहीं मुगुल माने होता है परिवर्तन वदल जाना अंसी लाइट मतलब समस्ते होना अस्ता बें गौर्ण का मतलब अग्यानता बात आ रहे हैं कि हमारी गरिमा जो है भारत की गरिमा है वह किसमे रही है वह पहले भी थी अभी भी मैंी है इम वड़ो लेकिन आनेवाल क्षमे मोई में पता नहीं क्या होगा दोस्तों दोस्तों तो भी यह संसकार और संस्क्रिटी कभी भारत से जाने वाली नहीं है ठीके ना मुझे तो जानते हो यार एक बात बता रहा हूँ असने की बात तो नहीं है फिरे मुझे असी आ गई बताईए गांधी जी ने भारत के लिए कितना किस किया अगर बटवारा की बात को हटा दें तो गांधी जी ने बारत के लिए बहुत कुछ किया एक बहुत अच्छे नेता भी थे और पता है जो में सब्यता और संस्कृती पर रहे हैं दोस्त उन्होंने आपको पता है कि मुंबई में जब विदेश से कपड़े आये थे यानि वेस्टन कपड़े अनि क्लोथे आये थे तो उन्होंने उसमें आग लगवा दिया था लगवा दिया था वो चाहते थे कि हमारी भारतिय शब्यता पहनावा से लेकर हर चीज इस्टेन होना चाहिए पच्छमी होना पुर्वी होना चाहिए बताए अगर गांधी जी अभी जिन्दा होते यह किसी रूप में और जनम में आ जाते यार वेसे मर जाते मर जाने के मतलब सौरी मत समझेगा यहां कि आज की जो कल्चर है उस कल्चर को देखकर उनको कितना तक्लीफ महुंश रहोगा चुलिए दोस्तों इस बात गटाई है दिल पर मना लीजिए कि हम कोस्टन आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि क्य है मज़े लिजे कोशन के साथ आगे आगे बढ़ते रही है ठीक है और आ कि मैँ स्चरंथ तो बहुत प्यारा है चलते हैं देखते हैं है कि बहुत अच्छी क्वेशन है इस्पेश्यूल का मतलब जया होता है कि इस प्रिश्यूल का मतलब अध्यात्मी कि जी सब दारन में किसका पतन्गोव पताजली स्टोर राम दें बबाब को याद कर सकते हैं कि कर रहा है कि डैस वाज स्पिरिच्वल देन लीडर देन लीडर देन पॉलिटिसियन वह कौन इंसान है जो एक राज नेता से अधिक अध्यात्मिक नेता का रूप में वह इंसान था तो वही कोई और नहीं हमारे महान महान आत्मा जो था किसी और के नहीं महत्मा गादी का था ठीक ना महत्मा यानि गांधी जी को महत्मा किसने कहाते भी कोशन मन सकता है तो आप लोग को याद रखिएगा रविंद्रा नाथट टायगोर याद रखिए इन्हों नहीं महत्मा क रहा था और महत्मा गाधी नहीं ने बिश्व कभी के नाम से निरुपित किया था ठीक है ना इस बात को याद रखिए ठीक है तो आप्शन देख लिजिए और आप्शन का आप्शन बता दीजिए कि इसका राइट एंसर क्या होना सही है ठीक है ठीक है ना देखते हैं ऐस सक्थ भूं मेरा उनभाव किसकी दवर लिखा गया एक्जाम में पूछ दे करे कि हाउब हमाहत्मा गांधी के आल्टिवा यर्यु कैनाम क्या है याद रखिए एक्जाम में कहीं पूस्ट दें राइट दा नेम आफ अच्छ बाइगराफिय आप महात्मा गाती तो उस अच्छ बाइगराफिय के दोस्तों कुछ और नाम नहीं बलकि यही नाम था आप लो याद रखिएगा उसका नाम क्या था माई एक्सपेरिमेंट भी तुरूट ठीक ना और इसका राइटर जमाल नहीं जब उनकी अत दिखिए बात याद रखिएगा एक होता है बायोग्राफिय क्या होता है बायोग्राफिय ठीक ना एक होता है बायोग्राफिय मैं दोस्तों इस राइटिंग में ध्यान मत दिखेगा राइटिंग मैं इसे सुजिसर के जिवनी आप लिखी गाना तो क्या कर लाएगा बायो ग्राफी आज जो वी सुजिसर अपना खुद लिखेंगे आपना जीवनी जीवन कथा जो है खुद लिखेंगे तो ऑठो माने होता है पता है ना अपनी कथा जीवनी यानि खुद की कथा जीवनी जिसमें उसे क्या वहते हैं और जिसमें दूसरी को लिखते हैं तो वह सिर्फ होता है बायोग्राफी दोस्तों आप लोग तो एंसर समझ गया होंगी इसका राइट एंसर क्या होना चाहिए ठीक ना ये महात्मा गादी की बहुत इंपोर्टेंट है ठीक ना अगले कोस्टन के तरह बहुत अच्छा है करें दो माइंड इस रेसलेस्ट वर्ड जहां दिजिएगा यह लाइन आप लोग बूक शहीं लिया गया है कि दो माइंड इस डैस डैस दो मोर इट गेट्स और मोर इट वांस जो दिवाग जो गांधी जी को मैं बता दूं गांधी जी ने इस चैफ्टर में भारतिय सभ्यता और श्रस्कृति में उन्होंने कहा है कि जो हमारा दिमाग एक बैचान पक्षी के तरह है जिसे जितना मिलता है न उसको उतना ही पाने किक्षा होता है आप याद करो जब आप भी आप भी न पचास चाहिए जैसे बार्वी क्लास तक आयों गए तो नहीं हमको 50 रुपया साट रुपया सो रुपया यह 200 रुपय मुझे पड़े खर्चाच चाहिए तो इस परकार से हमारी एक छाय जो होती है दोस्तों अनंध होती है ठीक ना और अनंध होती है और एक अभी भी पू आगे मैं बढ़ता हूं ठीक ना आगे कोशन देखिए क्या क्यों सने बहुत अच्छी क्यों फ्लेसिंग हो रही है ठीक है पहले क्यों को समझ लेते हैं उसके आप आप एंसर खुद बता हो गया ठीक ना का रहा है दब पीपल अफ यूरोपीयन्स लर्ण देयर लेशन फ्रॉम राइटिंग अफ द डेस ठीक ना यानि वह कह रहा है न जो यूरोप की लोग थे राइटिंग इस्किल जो थे वह कहां से सिखेते हैं ठीक ना तो दोस्तों आप याद रखिए का ऑप्शन दिया है जर्मनी ब्रिटेनियन औरोम एं ग्रीक ग् इस्पेन तो याद रखिएगा इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट अप्शन हो जाएगा ग्रीक एन रोम ठीक ना तो इससको भूलना मना है चलिए देखिए एक और बात आ रहेए कुस्टन तो बहुत अच्छे हैं ओ यार ऑप्शन अच्छे तो अब भी लोग सुनकर मजग कर लेता है चले कोशन देखिए क्या कहता है अब आ रहा है पात वहीं पे प्लेन लीविंग वह सिंपल लीविंग था एन हाइट इस डैस मोटो यह किसका मोटो है किसका सिदान थे साधा जीवन उच्छे विचार किसका है जी चलो यार तो समझ तो दिया है तो नौन अब दिस से कोई चांसे नहीं नौर्थ की बात हुआ नहीं है दो चीज के बात हुए इस्टेन का और वेस्टेन का तो एक थाप आमारे फ्लोस पर जो थे वेस्टेन के यह उन्ही का दिया हुआ खथान है ठीक है ना याद रखेगा प्लेन लेविंग लेविंग और शीम्पल लेविंग और हाइथिंग जो होगा डिसेस इंडिया की चर्चा की जाती है उससे ठीक ना तो इस कोईशन को याद रखना जरूरी है ठीक ना अगला कोईशन दो देखते हैं सेक्रिफाइस कर रहा है सेक्रिफाइस इस दो सोल अगर सोल एम आफ आप जानते हैं एक चीज बात यह सारे चीज जो है त्याक की भावना किसी दार्चनी के पास नहीं होती है किसे साइंटिस्ट के पास नहीं होती है किसी फार्मर के पास नहीं होती है अगर होती है तो यह किसके पास होती है जी रीसियों के पास होती है साधू शंतों के पास होती यह दोस्तो होती बात याद रहेगा चलिए दोस्तो आज कि लिए इतना ही और अभी तक आपने बिश्यमμ लिवी उस्काइब नहीं किया है तो इसी परकार के विडियो को देखने हो ठीक है दोस्तों में लास्ट में एक बात कहना चाहूंगा मैं 100 परशन दावा कर साथ मैं आपको 90 प्लॉस रिजल्ट दिला सकता हूं आप चैनल से जूरे रहें और डेली अपडेट्स को वाच करें बहुत ही बहतर होगा दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब त